Hello friends, this is Raj Yadav and welcome back to Chalaak study YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज हमारा क्लास 8 है। इससे पहले हम लोगों ने 7 क्लास कर लिया हुआ है, ठीक है। अगर आप लोगों ने उन वीडियोस को अभी तक नहीं देखा होगा तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक आपको मिल जाएगा, पूरे सारे क्लासेस को आप एक साथ देख सकते हैं। दोस्तों, हम लोग CTET paper 1 के लिए NCERT के बेस्ड पर पर्यावरण अध्ययन कंप्लीट कर रहे हैं CTET paper 1 के लिए। तो पूरी पर्यावरण अध्ययन हम लोग NCERT का यहाँ पर कवर करेंगे इस सीरीज़ में। इसके अलावा NCERT के अलावा जितने भी टॉपिक से आपके EVS में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सारे टॉपिक्स को हम लोग कवर करने वाले हैं। तो ये वीडियो आज का बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। चलिए दोस्तों, आज के अपने इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, जिसके, जिस सीरीज़ के माध्यम से आप लोग ये श्योर हो जाएंगे कि आपके EVS में एटलीस्ट 30 में 30 नंबर आ सकते हैं, क्योंकि EVS एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आ, नंबर गेन करने के लिए एक बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट है। तो चलिए अपने इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा। इसके साथ ही अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर अपने दोस्तों के साथ इसको जरूर कर दीजिएगा। एक काम और करना है आपको, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। टेलीग्राम जो चैनल है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। साथ ही आप लोग इसी नाम को सर्च करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपकी मर्जी हो तो मुझे Instagram पर फॉलो भी कर सकते हैं। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझे सीधे वहाँ पर मैसेज भी कर सकते हैं। चलिए आज के इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर जो नेक्स्ट टॉपिक है, नेक्स्ट चैप्टर है, उसका नाम है कैसे कैसे बदले घर। तो हम लोग जो है NCERT के चैप्टर यहाँ पर कवर कर रहे हैं, जिसमें से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में बन जाते हैं। तो टॉपिक का नाम है कैसे कैसे बदले घर। तो इसमें जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, उनको मैं आपको बताते जाऊंगा। एक पेन और कॉपी ले लीजिए और अपने नोट्स बनाना स्टार्ट करिए। दोस्तों, सबसे पहला टॉपिक यहाँ पर गाजी खान एक जगह है जो अब पाकिस्तान में है। तो इसको नोट कर लीजिएगा कि गाजी खान एक जगह का नाम है जो कि अब पाकिस्तान में पड़ता है। पहले ये पूरा भारत हुआ करता था, ठीक है, लेकिन अब ये पाकिस्तान में पड़ता है। पहले लोग कच्चे घरों में दीवार एवं फर्श पर गोबर व मिट्टी का लेप इसलिए करते थे क्योंकि गोबर मिलाने से मिट्टी में कीड़ा नहीं लगता है। तो क्वेश्चन इसी तरह से आते हैं, ठीक है। छोटे छोटे बच्चों वाले प्रश्न आपसे पूछ लिए जाते हैं, तो बिल्कुल इस सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए आपको भी एक बच्चे की तरह सोचना होगा। तो पहले लोग मिट्टी के घरों व दीवार पर, ठीक है, दीवार व फर्श पर गोबर व मिट्टी का लेप इसलिए लगाते थे क्योंकि गोबर मिलाने से मिट्टी में कीड़ा नहीं लगता है। कच्चे घर किसको कहते हैं? जो पकी ईंटों से या सीमेंट से नहीं बना होता है, मिट्टी से, पत्थर से, ठीक है, इस तरह से बना होता है, उसको कच्चे घर कहते हैं। दोस्तों, नेक्स्ट टॉपिक है लकड़ी की छत को दीमक से बचाने के लिए उसमें नीम तथा कीकर की लकड़ियां बिछाते हैं। तो जो है लकड़ी की छत जो होती है, छत जो है जहां लकड़ी की बनाई जाती है, तो उनको दीमक से बचाने के लिए, क्योंकि लकड़ियों में दीमक जल्दी लग जाता है, इस वजह से दीमक से बचाने के लिए उसमें नीम तथा कीकर की लकड़ियां बिछाई जाती है, ठीक है।
नेक्स्ट टॉपिक है बेलवनिका गांव कर्नाटक में, इसको याद रखिएगा इस नाम को, बेलवनिका गांव जो है कर्नाटक में स्थित है। नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं। यहाँ पर दोस्तों गीजू भाई बधिका के बारे में दिया गया है, तो थोड़ा सा यहाँ प्रिंट जो है टाइपिंग में मिस्टेक है, ये जो होगा गीजू भाई होगा, ठीक है, इसको सुधार लीजिएगा। गीजू भाई बधेका, इन इनके बारे में आप लोगों ने नाम इनका सुना ही होगा। बीएड में आपने अपने बीएड के कोर्स में गीजू भाई बधेका एक बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट नाम है जिसके बारे में आपने चैप्टर अपने बीएड के कोर्स में पढ़ा होगा। तो गीजू भाई बधेका गुजरात में रहते थे। वे बच्चों के लिए मज़ेदार किस्से, कहानियाँ और पत्र लिखते थे। उनके द्वारा बच्चों को लिखे गए पत्र में आसपास के पक्षियों के बारे में बताया गया है, ठीक है। तो गीजू भाई बधेका गुजरात के निवासी थे, गुजरात में रहते थे। वे बच्चों के लिए मज़ेदार किस्से और कहानियाँ लिखते थे और उन्होंने अपने एक लिखे गए पत्र में जिन जिनको उन्होंने बच्चों के लिए लिखा था, अपने आसपास के पक्षियों के बारे में बताया है। तो नेक्स्ट जो स्लाइड है उसमें पक्षियों के बारे में आगे दिया गया है। तो एक एक पक्षी के लिए आप लोग नोट्स बनाते चलिए, एग्जाम्स में इसी तरह से प्रश्न आपसे पूछ लिए जाते हैं। चूचू करती आई चिड़िया नेक्स्ट चैप्टर का नाम है। अब दोस्तों यहाँ पर कुछ पक्षियों के नाम और उनके फीचर्स वगैरह दिए हुए हैं, इनको नोट करते चलिएगा। सबसे पहला है कलचिड़ी, जिसको इंडियन रोबिन पक्षी कहते हैं। कलचिड़ी पक्षी, इंडियन रोबिन पक्षी अपने अंडे सड़क के किनारे पत्थरों के बीच देता है, ठीक है। इसको नोट कीजिएगा कि कलचिड़ी पक्षी जो है वो अपने अंडे सड़क के किनारे के पत्थरों के बीच देता है। पत्थरों के बीच एक तरह से वो अपना घर, अपना घोंसला बनाता है और उन्हीं के बीच अपने अंडे देता है, ठीक है। नेक्स्ट जो टॉपिक है वह है अप, वह अपना घोंसला पौधों की नाजुक टहनी, जड़ें, ऊन, बाल, रुई आदि से बनाता है। तो वो अपनी अपना जो घोंसला होता है वो कैसे बनाता है? पौधों की नाजुक टहनी, जड़ें, ऊन, बाल, रुई आदि से अपनी घोंसला बनाता है, ठीक है। नेक्स्ट जो चिड़िया के बारे में दिया गया है वो है कौवा। कौवे के घोंसले में लोहे के तार और लकड़ी की शाखाएं भी होती हैं। तो कौवे जब अपना घोंसला बनाते हैं तो उसमें कुछ लोहे के जो तार होते हैं पतले पतले या फिर लकड़ी की शाखाएं से वो अपना घोंसला बनाती है। नेक्स्ट नोट कीजिएगा, कोयल अपने अंडे कौवे के घोंसले में देती है। तो कोयल की आ, कोयल का एक फीचर ये होता है कि वो अपना घोंसला कभी नहीं बनाती है, ठीक है। वो अपने अंडे जो है कौवे के घोंसले में देती है। आगे बढ़ते हैं, आगे दिया गया है कि पक्षी सिर्फ अंडे देने के लिए घोंसले बनाते हैं। तो पक्षी घोंसले क्यों बनाते हैं? अपने बच्चों के लिए, ठीक है। अंडे देने के लिए घोंसला बनाते हैं। जब अंडे फूट जाते हैं और बच्चे बड़े हो जाते हैं तो वो अपना घोंसला छोड़ देते हैं। तो ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि चिड़िया अपने अपना घोंसला क्यों बनाती है, वो अंडे देने और अपने बच्चों को पालने के लिए। जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो वो अपना घोंसला छोड़ देती है। नेक्स्ट नोट कीजिएगा, फाख्ता पक्षी, एक पक्षी का नाम है फाख्ता पक्षी। फाख्ता पक्षी कैक्टस के कांटों के बीच या मेहंदी के मेड़ में घोंसला बनाती है। तो फाख्ता पक्षी कहाँ अपना घोंसला बनाती है? कैक्टस के कांटों के बीच या फिर मेहंदी के मेड़ में अपना घोंसला बनाती है। ये सभी चीज़ें जो है एनसीईआरटी के बुक में लिखे हुए हैं, इसलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है।
गौरैया और कबूतर पुराने घरों में अपना घोंसला बनाती हैं। तो गौरैया और कबूतर का नाम याद रखिएगा, जो कि पुराने घरों में अपना घोंसला बनाती हैं। नेक्स्ट है बसंत गौरी, एक पक्षी का नाम है बसंत गौरी। आप लोग पिक्चर्स में बिल्कुल देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, हर पक्षियों की पिक्चर मैंने लगा रखी है कि बसंत गौरी जो है पेड़ के तने में गहरा छेद बनाकर अंडे देती है। तो जो पेड़ के मोटे तने होते हैं उनमें गहरा छेद बनाती है और उसमें अपने अंडे देती है। तो बसंत गौरी की ये खासियत होती है। नेक्स्ट दर्जिन चिड़िया, इसका नाम याद रखिएगा दर्जिन चिड़िया। दर्जिन चिड़िया जो है पत्तों को चोंच से सी कर उनके बीच घोंसला बनाती है। सी कर, ये सी कर का मतलब होता है सिलाई करके, ठीक है। तो सिलाई करके जो दर्जिन चिड़िया होती है वो पत्तों की सिलाई करके उनके बीच अपना घोंसला बनाती है। ये है दर्जिन चिड़िया। और आप लोग इस ये पिक्चर में देख पाएंगे इस किनारे किनारे में इसने सिलाई की हुई है, ठीक है, पत्तों को सिलाई की है इसने और उसके बीच में अपना घोंसला बनाया हुआ है। ये पहले भी एग्जाम्स में आ चुका है दर्जिन चिड़िया के बारे में, आगे भी आने की पूरी संभावना है। तो आप लोग अच्छे से नोट्स बनाइए, अच्छे से याद कीजिए। नेक्स्ट जो पक्षी है वो है शक्करखोरा। शक्करखोरा पक्षी डाली पर लटकता घोंसला बनाती है। शक्करखोरा पक्षी कैसे अपने घोंसला बनाती है? डाली पर लटकता हुआ घोंसला बनाती है। जैसे कि इस तरह से अगर कोई डाली है तो उससे उसका घोंसला बाहर की ओर लटकता रहेगा, इस तरह से अपना घोंसला वो बनाती है, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखते हैं वीवर। वीवर पक्षी है, ठीक है, एक है वीवर पक्षी। वीवर पक्षी की क्या खासियत है? वीवर नर पक्षी अपना अपना घोंसला बनाते हैं। तो वीवर जो प्रजाति की पक्षियां होती हैं उनमें जो नर पक्षी होते हैं वही अपना अपना घोंसला बनाते हैं। मादा वीवर उन सभी घोंसलों को देखती हैं, उनमें से जो सबसे अच्छा लगता है उनमें ही वह अंडे देती हैं। तो ये होता है वीवर पक्षी की खासियत, इसको भी नोट करके रखिएगा। तो चलिए ठीक है, थैंक्स फॉर वॉचिंग। यही आज के इतने ही टॉपिक्स थे। तो हम लोग बिल्कुल छोटे-छोटे क्लासेस रखेंगे और सभी को मज़ेदार ढंग से बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से हम लोग करते जाएंगे। बहुत ही खेल-खेल में आपका EVS का पूरा चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। नोट्स बनाते चलिए, नोट्स आपके बहुत काम आएंगे। आपको किसी को किसी से भी नोट्स मांगने की ज़रूरत नहीं है, अपने नोट्स आप लोग खुद तैयार कीजिए। बहुत ही जल्द हम लोग सीडीपी के क्लासेस भी स्टार्ट कर देंगे। फिलहाल जो है टाइम की कमी की वजह से मैं अभी EVS के क्लासेस ही ले पा रहा हूँ। तो चैनल से जुड़े रहिएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।